स्वास्त और सुन्दरता सब्बंधीत नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए डॉक्टर ठककस हेल्ट टनेट चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को दबाए हल्क के भुरे रंग का चीकु सा दिखने वाला रोवेदार कीवी सबसे पहले चीन में इस्तमाल किया जाता था चीन से यह न्यूजिलेन में पहुचा और आज विश्व भर में इसे खाया जाता है यह एक पहाड़ी फल है अपने सुन्दर रंग और मिठे स्वात के कारण कीवी फल लोगों की पसंद बनता जा रहा है यह स्वादिष्ट होने के साथ स्वास्त और सुन्दरता बढ़ाने में भी अत्यांत लापकारी है यह फल अनेक गुनकारी खनीज, विटामिन, फाइबर्स और एंटी ओक्सिडन का खजाना है जैसे केलशियम, कोपर, फॉलेट, पॉटेशियम, विटामिन, सी, विटामिन के आदी अपने इनी गुनों के कारण यह फल भहुत से रोगों से मुक्ती पाने में और अनेक रोगों के पतिरोध में सहायक सिद्ध हुआ है इस विडियो में आप जानेंगे क्या डायबिटिस में भी किवी फल खा सकते हैं किवी फल के फायदे, किवी फल खाने का तरीका, किवी फल खाने में क्या साउधानी होनी चाहिए और डायबिटिस को जर से खत्म करने में सहायक एक उत्तम घरेलू उपाय और महतुपूर्ण टीप इस विडियो के अंत में बताई है इसलिए इसे ध्यान से देखे और पुरा देखे नमस्ते प्यारे दोस्तों, मैं डॉक्टर आशीष ठककर आपका आरोग्यमित्र स्वागत करता हूँ आप सभी का डॉक्टर ठककर हेल्थ प्लानेट में क्या डायबिटिस में किवी खा सकते हैं? केन डायबिटिक इड किवी? इस फल का ग्लाइसेमिक इंडेज बहुत कम मातरा में होता है और इसमें केलरी भी कम होती है इस वज़र से यह फल खाने से बलड में ग्लुकोस की मातरा बढ़ती नहीं है इसलिए आप डायबिटिस में इस फल को खा सकते हैं? जी हाँ, बिलकुल खा सकते हैं इस वज़र से डायबिटिस, दिल के रोग और वेट लोस में यह फल भहुती फाइदे मन सिद्ध हुआ है किवी फल के अन्यलाव, पाचन तंत्र के लिए फाइदे मन, यह फ्रूट हमारी पाचन प्रनाली के लिए फाइदे मन होता है यह कहीं फाइबरों और भहुत से पाचन एंजाइम से भरपूर होता है, जो पाचन के लिए अच्छे और महत्वपूर्ण होते है इसमें एक्टिनिदिन नाम का प्रोटियोलिटिक एंजाइम होता है, जो प्रोटिन के विभाजन में मदद करता है यदि आप पेट खराब होना अपच और अन्य पेट की समस्याओं से परेशान है, तो आपके लिए यह फल का सेवन करना फाइदे मन होगा रोग प्रतिकाशक्ति बढ़ना बहुत सारे पोशक्तत्वों के कारण हमारी प्रतिकाशक्ति को बढ़ाने में मदद करता है यह फल इसमें विटामिन सी और कई एंटी ओक्सिडंट होते हैं जो हमें संक्रमन से बचने की शक्ति देते हैं अनेक अध्यनों से यह पता चला है कि सर्गी और फ्लू जैसे बिमारियों की संभावना को कम करने में भी यह फल लापकारी है ब्लड प्रेशर कंट्रोल इस फल में पोटेशियम की मातरा अधिक होती है जिससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रखने में सहायता मिलती है सुजन कम करना इसके अलावा कीवी में एंटी इंफ्लामेटरी गुन होते है जिससे सुजन की समस्या दूर होने में भी सहायता मिलती है अच्छी नीन, इस फल के तत्व मन को शान बनाने और अच्छी नीन लाने में भी लापकारी है इसलिए अगर आपको अच्छी और गहरी नीन नहीं आ रही है तो रोज एक से दो कीवी के फल अवश्य खाए आखों के लिए है फाइदे मन, आखों की जाधा तर समस्या है विटामिन A और लूटिन की कमी के कारण उत्पन होती है इस फल में लिूटीन और विटामिन A अच्छी मातरा में पाया जाता है जो आखों की रोशनी बहतर बनाने और आखों की अनेक समस्याओं से मुक्ती पाने में लाबकारी है तवचा के लिए लाबकारी यहाँ फल हमारी तवचा की रक्षा के लिए एक लापकारी विकल्प बन सकता है इसमें उपसित एंटियोक्सिडन हानिकारक बेक्टेरिया से हमारी तवचा की रक्षा करते है इसमें ओमेगा 3 फेटी एसीड होता है जो हमारी तवचा के लिए महत्वपूर्ण होता है अपनी तवचा को सुन्दर और निरोगी बनाए रखने के लिए इस फल का उप्योग आप के लिए फाइदे मन होता है अस्तमा में लापकारी इसमें विटामिन सी और एंटी ओक्सिडन अच्छी मातरा में होने के कारण यह प्रतिकार शक्ती को मजबूत बनाता है इसलिए यह फल अस्तमा के रोग और एलर्जी के लिए भी असरकारत है किवी फल खाने का तरीका आप किवी फल को अकेले ही खा सकते है या इसे तर्बू से केला अदी फलों के साथ काट कर और मिक्स करके भी खा सकते है इस तरह आपके बच्चों के लंज बोक्स में भी इसे दे सकते है और इसे सलाद के साथ मिक्स करके भी खा सकते है आजकल बहुत से केक बन रहे हैं जिसमें किवी फल को सामिल किया जा रहा है लोगों के लिए यह पसंदिता केक बनता जा रहा है इसे आप ठंडा ग्रीन जूस के रूप में भी बना कर पी सकते हैं यह पूरे दिन आपको उरजावान रखेगा आप केले के साथ इसकी स्मूदी बना कर भी ले सकते हैं किवी फल खाने में साउधानी इस फल में लेटेक्स फूट ऐलर्जी सिंड्रोम वाला एंजाइम्स होता है जिसे लेटेक्स ऐलर्जी हो उसे किवी से भी ऐलर्जी होगी एकलिन गेस से पका हुआ फल और्गेनिक रूप से पके हुए फल की तुलना में ज़्यादा एलर्जीक हो सकता है अगर आप या आपका कोई परिचित व्यक्ति रोग से दुखी है असफल उप्चारों से निराश है या उसे ओपरेशन की सलहा दी गई है तो इसका मुझसे अवश्य बात करे 18 वर्षों के अनुपव आधारित इस दुख को दूर करने या कम करने का कोई उप्चार मेरे को पता होगा तो मैं अवश्य बताऊंगा मुझसे बात करने के लिए F, C, टाइप करके 8097174446 नंबर पर वाटसप करे पाज गलतिया जो डाइपिटिस और अन्य रोगों को जर से नस्ट नहीं होने देती इस विशे में जानने के लिए यह ई-बूक अवश्य पड़े इसकी लिक निचे डिस्क्रिप्शन में दी है डाइपिटिस को जर से खत्म करने में सहायक एक उत्तम घरेलू उपाए मेथी के दाने मेथी के दाने आपके रसोय में उपलग्द होगे या आप इसे बाजार से भी खरिश सकते हैं यह डाइपिटिस के लिए एक उत्तम और सस्ती अवशदी है सबसे खास बात यह है कि मेथी का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता मेथी के दाने राज को सोने से पहले एक गिलास पानी में डालकर रख दे सुबह उठकर खाली पेटिस पानी को पी जाए और उपर से ये दाने को भी चबा कर खाए यह प्रयोग बलड शुगर को कम करने में बहुत ही लाबकारी है यह प्रयोग तीन से छे महिने तक करना है अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब अवश्य करे जुड़े रहो स्वस्त रहो खुश रहो